तो फाइनली अब हम लोग आ चुके हैं। ये Rahul Sankrityayan पंडित जी का ये मुख्य द्वार है गेट का, और हम आपको अंदर की तरफ दिखाएंगे। आप हमारे वीडियो के एंड तक जुड़े रहें। यह जो प्रतिमा आप देख रहे हैं यह महापंडित Rahul Sankrityayan जी की है। इनका जन्म 9 अप्रैल 1893 में और देहावसान 14 अप्रैल 1963 को हुआ था, जिन्हें महापंडित की उपाधि दी जाती है। हिंदी के एक प्रमुख साहित्यकार थे। वे एक प्रतिष्ठित बहुभाषाविद थे और बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में उन्होंने यात्रा वृत्तांत साहित्य किया और विश्व दर्शन के क्षेत्र में साहित्य योगदान किए। वह हिंदी साहित्य के पितामह कहे जाते थे। बौद्ध धर्म पर उनका शोध हिंदी साहित्य में युगांतरिक माना जाता है, जिसके जिसके लिए उन्होंने तिब्बत से लेकर श्रीलंका तक भ्रमण किया था। इसके अलावा उन्होंने मध्य-एशिया तथा कॉकेशस भ्रमण पर भी वृत्तांत लिखे जो साहित्यिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो आजमगढ़ जिले के निजामाबाद पंधा स्थित इनका ननिहाल था या ननिहाल में ही रहते थे। आइए हम आपको इनकी सारी चीज़ें दिखाते हैं जो मौके पर मौजूद हैं, इनकी सारी चीज़ें जो अभी यहाँ पर उपस्थित हैं। और Rahul Sankrityayan जी यह अपने ननिहाल में रहते थे। इनका निवास जो कनैला था, कनैला पे को छोड़कर इनका जो भी पालन पोषण था यहाँ ननिहाल में हुआ। तो हम आपको उस जगह को दिखाएंगे। ये वही जगह है जहाँ पर रहते थे। अब सब कुछ पहले कच्चे का मकान था जो अब ढह चुका है, अब यहाँ पर है नहीं। और उसी जगह पे पंडित जी की आवरण कर दिया गया है, आप देख सकते हैं। वहाँ पे लाइब्रेरी है, अभी हम आपको लाइब्रेरी दिखाएंगे, उनकी सारी पुस्तकें और रचनाएं भी दिखाएंगे। आप हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहें। तो आइए हम आपको दिखाते हैं वो कुआं जहाँ से वो पानी पीते थे और नहाते थे उस टाइम। ये पुराना मकान है तब का। ये वही कुआं है जहाँ पर महापंडित Rahul Sankrityayan जो उस टाइम पानी पीते थे और नहाते थे। और इसमें थोड़ा सा कचड़ा हो गया है इस टाइम। ये वही कुआं है जो बचा हुआ है।
और, और हम आपको और आगे दिखाते हैं। हमारी वीडियो के साथ आप बने रहें और अगर नए हैं तो आप चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें। बहुत ही बड़ी उपलब्धि है जो हमारे आजमगढ़ के लिए, जिसके वजह से हमें सम्मान मिलता है और ज़िले, ज़िले की, ज़िले के लिए बहुत ही गर्व की बात है। जो भी लोग नहीं जानते हैं और बहुत लोगों को अभी पता भी नहीं है, तो यह जानना भी हमको चाहिए कि ऐसे महान लोग जो हमारे ज़िले में रहते थे उस टाइम। तो श्रीयुत विजय कुमार जी ने आईपीएस आजमगढ़, तो इन्होंने 2009 में इसका शिलान्यास किया था इस लाइब्रेरी का। तो आइए हम लाइब्रेरी में हम आपको दिखाते हैं। ये यहाँ पर लाइब्रेरी है। Mahapandit Rahul Sankrityayan जी का ये सबसे पुराना फोटो है और इन्होंने सबसे इनकी जो प्रमुख रचना थी, भागो नहीं दुनिया को बदलो, और इन्हें घुमक्कड़ी भी कहा जाता था उस टाइम। और यह बहुत ही देशों की यात्रा भी किए और जिस देश में जाते थे उस देश की भाषा बोलते थे। सबसे महत्वपूर्ण तो यह बात है कि इनको 36 भाषाओं का ज्ञान था, ये 36 भाषा बोलते थे और अनेक प्रकार की इनकी, इनके द्वारा रचित निम्नलिखित रचनाएं हैं जो आपको मैं दिखाना चाहता हूं। या इनकी सबसे प्रमुख रचना भागो नहीं दुनिया को बदलो, Rahul Sankrityayan जी, ये सब देख सकते हैं आप, इनकी ही द्वारा रचित यह रचना है। आपने देखा सब कुछ मैंने आपको दिखा दिया और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसा ही कुछ वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा जो आजमगढ़, जो अपने आजमगढ़ ज़िले में स्थित है। यह हम सभी के लिए बड़ी ही गर्व की बात है कि ऐसे ऐसे महान शख्सियत हमारे आजमगढ़ ज़िले में जो निवास करते हैं और हम लोगों को कुछ अभी तक पता नहीं है इन लोगों, इनके बारे में। या हम सभी युवाओं को जानना चाहिए, हम सभी लोगों को जानना चाहिए। यह बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है। तो हम अगले वीडियो में मिलते हैं, आपके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।